एक दर्द कॉंग्रेस भूल नहीं पाती है कि दूसरा घाव उसे मिल जाता है तारीक पर तारीक तो आपने सुना होगा लेकिन जटके पर जटका जटके पर जटका इस वक्त कॉंग्रेस की हालत देखकर एक कहना गलत नहीं होगा क्योंकि कॉंग्रेस के लिए एक भी दिन ऐसा नहीं कुजर रहा है जब उसे कोई बुरी खबर सुनने को ना मिल रही हो एक वक्त में जो कॉंग्रेस के करीबी हुआ करते थे वो आज कॉंग्रेस से दूरी बना रहे हैं महराष्ट में वैसे भी सियासी बवाल चल रहा है लेकिं ऐसे में सबसे बड़ा चठका कॉंग्रेस को बाबा सिद्धी के बेटे जिशान सिद्धी की तेनी का प्लान बना रहे हैं जिसने कॉंग्रिस के लिए महराष्ट में चुनाव की राहें और जादा मुश्किल कर देई हैं तो क्या कुछ है पूरा मामला सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन कॉंग्रिस से लगातार नेताओं की नराजकी से कई तरह के सवाल भी सुलग रहे हैं नमस्कार मैं हूँ आपके साथ पारोलतर पार्टी और आप देख रहे हैं सुलक्ता सवाल क्या कॉंग्रिस पार्टी छोड़ेंगे जीशान सिद्धी की? क्यूं कॉंग्रिस अपने नेताओं को नहीं संभाल पा रही? क्या जीशान सिद्धी की अजीत पवार की एंसीपी करेंगे जौईन? क्यूं कॉंग्रिस के नेताओं का पार्टी से हो रहा मोह भंग? महराश्ट कॉंग्रिस में चल रही सियासी उतल पुतल के बीच एक और छटका कॉंग्रिस को लगने वाला है क्योंकि महराश्ट की राजुनीती में अपनी धाक रखने वाला बाबा सिद्धी के बेटे जुशान सिद्धी भी अग किसी भी वक्त कॉंग्रिस पार्टी को छोड़ कर अजीत पवार के खेमे वाली एंसीपी में शामिल हो सकते हैं जी हाँ ये खबर आने की बाद महराश्ट की सियासत में जबरतस्त बवाल मचा हुआ है तो चलिए बिना देरी किये हुए पूरी कहानी आपको बताते हैं दरहसल महराश्ट में विधासबा चुनाफ से पहले कॉंग्रिस को एक और बड़ा छटका लग सकता है विधायक जिशान सिद्धिकी बागी हो सकते हैं और वो किसी भी वक्त अजीत पवार की राश्टिवादी कॉंग्रिस पार्टी में शामिल हो सकते हैं उनके पिता बाबा सिद्धिकी पहले ही कॉंग्रिस छोड़ कर अजीत पवार का समर्थन कर चुके हैं जुसने महराश्ट में कॉंग्रिस की जड़ों को हिला कर रख दिया था अब जिशान सिद्धिकी भी अपने पिता की रहा पर चलने की प्लानिंग कर चुके हैं महराश्ट कॉंग्रिस को बड़ा जटका जिशान सिद्धिकी के कॉंग्रिस चोड़ने के चर्चाओं को और जादा हवा तब बिली जब मुंबई में आयोजत होने वाली अजृत पवार की जुन सम्मान यात्रों में जिशान सिद्धिकी के पोस्टर भी देखे गए हैं आला कि कॉंग्रिस ने अभी तक उन्हें पार्टी से निश्कासित नहीं किया है लेकिन उन पर कभे भी कोई कारवाई हो सकती है महराश्ट्र में लोकसभा चुनाव से पहले बाबा सिद्धिकी ने कॉंग्रिस को चटका दिया था और अब विधान सिद्धिकी पार्टी को च सिद्धिकी के रूप में एंसीपी को मुंबई में ताकत मिलने की उमीद है उप मुख्यमंत्री अजीत पवार की जन सम्मान यात्रा उन्ने सगस को बांदरा पूर्फ में है उमीद की जा रही है कि जिशान इस समय अजीत दादा के नेत्रित वाली एंसीपी में शामिन हों के कॉंग्रिस ने आंतरिक जांच के जरिये साथ लोगों की पहच्रान की है इसमें जिशान सिद्धिकी का नाम भी श्रमिल है बाबा सिद्धिकी ने भी छोड़ी थी कॉंग्रिस महराश के पूर्वंतरी बाबा सिद्धिकी ने फरवरी में ही कॉंग्रिस पार्टी से स्ती चिफा देने के बाद उन्होंने कहा कि ऐसा बहुत कुछ है जिसे वो व्यक्त करना चाहेंगे लेकिन जैसा कि कहा जाता है कि कुछ चीजें अनकहीं ही रह जाएं तो बहतर है से इस्तिफा दे रहा हूं बाबा सिद्दीकी ने एक दम ऐसे वक्त में उठाया था जब हाली में लोग सबाचनाओ होने वाले थे वहें कॉंग्रस फार्टी से बगावत करने और स्तीफा देने के बाद बाबा सिद्धिकी ने अज्रीत पवार की NCP को अपना समर्थन दे दिया पहले सिद्धिकी और उनके विधायक बेटे जुशान की एक फरवरी को पवार से मुलकात की थी जिसके बाद ये खबर आने लगी थी कि बाबा सिद्धिकी अज्रीत पवार की NCP में शामिल होंगे और बाद में हुआ भी कुछ ऐसा है दरहसल बांदरा पश्यम से तीन बार विधायक रहे सिद्धिकी पूर्वराज्श्य मंत्री थे वे महराश्य हाउसिंग एंड एरिया डेवलप्मेंट अथोरेटी के मुंबई डिविजिन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं उन्होंने राजुनीती के शिरुवात एक चात्र नेता के रूप में की थी और पहली बार बी एमसी में कॉर्प्रोरेटर के रूप में चुने गए थे सिद्धिकी उन्निस सो निन्यानवे दो हजार चार और दो हजार नौ में बांदरा पश्चिम में महराश्ट विदानसवा का चुनाव जी चुके हैं हाला कि 2014 के विदानसवा चुनाव में उन्हें मुंबई बीजेपी अध्याक्ष आशीश सेलार के सामने हार का सामना करना पड़ा था लेकिन महराश्ट में बाबा सिद्धिकी का क्या जल्वा है वो आप इसी बात से समझ सकते हैं कि बाबा सिद्धिकी की इफ्तार पार्टी में पूरा बॉलिवूट आता है जुशान सिद्धिकी ने पहले ही दिये थे बगावत के संकेत बाबा सिद्धिकी के बेटे जुशान सिद्धिकी ने पहले ही कॉंग्रिस को छोड़ने के संकेत दिये थे और कॉंग्रिस पार्टी पर जुम कर हमला बोला था दरसल मुंबई यूद कॉंग्रस के अध्यक्ष पदसे हटाई चाने के बाद विधायक जुशान सिद्धिकी ने कॉंग्रस में अल्ग संख्यकों को साथ भेदबाव का आरोप भी लगाया था उन्होंने कहा था कि मैं मुसल्मान हूँ इसलिए मेरे साथ अन्याई किया गया है रावल गांदी अच्छा काम करते हैं लेकिन उनकी टीम बेहत भरष्ट है जुशान सिद्धिकी ने एक समवादाता सम्मेलन में ये आरोप लगाये थे उन्होंने आरोप लगाया कि कॉंग्र के अध्यक्षपद से हटाई चाने के बारे में उन्हें अब तक कोई अधिकरत प्रत्र फोन सूचना या इमेल नहीं मिला है जो कुछ जानकारी मिली है वो सोशल मीडिया के माध्यम से और पत्रकारों से मिली है उन्होंने कहा कि यूद कॉंग्रिस के अध्यक्षपद के च चाहती है लेकिन कॉंग्रिस उन्हें सुरक्षित नहीं कर सकती हमेशा सोतेला वहवार करती है मुंबई कॉंग्रिस की लिस्ट निकाल कर देखिए कितने वरिष्ट नेता मुसलिम है मुंबई यूद कॉंग्रिस का अध्यक्ष चुने जाने के बाद मुझसे कहा गया कि टी मैंने मुंबई यूद कॉंग्रस के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ा और जीता भी 90 प्रतिशत वोट से जीतने के बाद भी मुझे यूद कॉंग्रस अध्यक्ष नियुक्त होने में 9-10 महीने लग गए मुझे इसलिए परिशान किया गया क्योंकि मैं मुसल्मान हूँ मुझे दुख है कि कॉंग्रस में अलग संक्यकों के लिए कोई जगह नहीं है करनाटक में भी मुसलिम उम्मीदवार को अच्छे वोट मिलने के बावजू यूवा कॉंग्रस अध्यक्ष का पद देने में कुद्द है ने बार कोका कि अगर कंग्रस को अलपसंख को की कद्र नहीं है तो हमें भी अपने अन्य विकल्प तलाशने होंगे विधायक जिशान ने कहा कि मुझे करीब 90,000 वोट मिला था उसके बाद मुझे मुंबई यूथ कॉंग्रस का अध्यक्षु बनाया गया था अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी कॉंग्रस को हम जैसे लोगों की वैल्यू नहीं है तो ये दुर्भागी पूर है कॉंग्रस पार्टी हमेश्वा कहती है कि हम हमेश्वा मुसलिम समार्च के साथ है माइनॉरिटीज के साथ थे लेकिन जुतना कम्यूनिजम कॉंग्रस पार्टी के अंदर है उतना कहीं नहीं है अभी तक मुंबई कॉंग्रेस का अध्यक्ष मुस्लिम को क्यों नहीं बनाया गया अगर कॉंग्रेस पार्टी को मुस्लिम से इतना प्रॉब्लम है तो फिर धोंग क्यों रचा जा रहा है कॉंग्रेस को अपना धोंग बन कर देना चाहिए यानि कॉंग्रेस पहले से ही चालिस वोल्ट का जटका लगचाएगा सुलबता सवाल में फिलाल के लिए इतना ही बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें क्यापिटल टीवी